दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को, जिससे आने वाले वीडियोस के बारे में आपको पता चलते रहे।
हेलो दोस्तों, देखो सीखो विद वीके सिंह में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो सरकार की और भी मुश्किलें बढ़ चुकी हैं। जो ITI छात्र हैं, वो जो ग्रुप डी में ITI या टेंथ पास वाले जो बच्चे हैं, वो भी भर सकते हैं। तो इस फैसले से जो ITI के जो छात्र हैं, वो नाराज़ हो गए हैं, ठीक है। तो सरकार क्या करे, अब मैं इस पर ज़्यादा नहीं बोलूँगा, नहीं तो कहेंगे लोग कि भक्त है, ये है, वो है। लेकिन आप ये सोचिए कि जो आपका लोको पायलट वाला है, तो ग्रुप सी वाले में तो आपके ITI वाले ही सिर्फ हैं, ठीक है, उन्हीं के लिए कैंडिडेट, जो ITI के कैंडिडेट हैं उन्हीं के लिए है। जबकि ग्रुप डी में तो सभी लोग भर सकते हैं, जो ITI हो या ना हो। तो आप ये सोचिए कि जो इसका सिर्फ दस है, जो टेन सिर्फ जिसने पास किया है, तो वो क्या करेगा और सरकार क्या करे, ये बताइए। पिछला ही जो नियम है उसी पे तो लागू किया गया है, ठीक है। ITI वाले बच्चों को भी सोचना चाहिए थोड़ा कि आप सरकार क्या करे, ये बताइए। और मैंने भी कुछ दिन पहले जो वीडियो डाला था कि ITI हटना चाहिए कि नहीं, जब हटा नहीं था तो बहुत सारे मैक्सिमम बच्चों ने कहा था कि ITI को ग्रुप डी से तो हटा ही देना चाहिए। आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं, आप नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं जानता हूं कि मुझे भी उल्टे सीधे कमेंट आएंगे क्योंकि ITI वाले बच्चों को ख़राब लगा होगा, लेकिन आप ये सोचिए कि जो टेंथ पास किया है और सोच रहा था कि ग्रुप डी में मेरी ज्वाइनिंग हो जाएगी या मैं तैयारी कर रहा हूँ मैं निकाल लूँगा, तो वो फॉर्म ही नहीं फिलअप कर पाएगा तो निकालेगा क्या, ठीक है। और ऐसा कुछ नहीं है कि ITI वाले ही नहीं भर पाएंगे या वो लोग बाहर हो गए हैं, भर तो सभी लोग सकते हैं, तो इसमें कोई भी रुष्ट होने वाली कोई बात नहीं है ऐसा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।